अब दोस्तों कैसे हुआ आप दोस्तों देखो गारी में बैठा वा हूँ और गारी में बैठने का रीजन यह है कि कालंग पुंग जा रहा है ठीक है ना मंगल धाम का दर्शन कर लेते और कालंग पुंग को थोड़ा देख लेते रस्ते में अभी फिलाल तो सिली गुडी से कालंग जाएंगे और देखेंगे कैसा है ठीक है अब अब दस लोग आपर एक सुमो है। चीक है मेरे गाउं से जितने भी लोग आए थे ना उसमें से कुछ लोग यहां पर रहे है सारे लोग नहीं हैं। देखो घले बूंग जा में जा बिसुर कालंग धूंग तो चलिए करंपुंग चलते हैं और उसके बाद फिर वहां देखेंगे क्या हुआ कि इअ अचय के सिफ में बैठा हूँ लेकि बाहर फुरा देख रहा हुआ ठीक है ना पिछे बैठ करके मैंने सोचा के देखने नहीं बिलेगा कुछ भी लेकि नहीं से दिखाई देरा बहुत अच्छा लग रहा है और मैं आपको दिखाता हूँ यार किया क्या दिखाई देर आपने जंगल थोड़ा जो सिली गुड़ी टाउन थोड़ा सा पार में है अलग सा एक कुछ मजा आ रहा है सुबू के अंदर मैं लेकी नहीं हांसे पाहर का पार का पानी काः रंग देखाई दे रहा है पानी ता रंग भेगे ऑनल रहा है अच्छा लगा भी आह एकर थेखं़िक कि जो सिलिगुडी मंदिर है वहां में गुरुजी वगेरा सब लोग जा रहे है कालेपुंग मंदिर से तो वो लोग मुझे अभी यही में दिखाई दे गए तो हम लोगों ने गाड़ी को रोक लिया है यहां उतर के थोड़ा देख लेते हैं ठीक है उनसे बाते कर लेते हैं तो दोस्तो हुआ यह कि जो हमारा महराजी का गाड़ी था गुरुजी का गाड़ी था उसको किसी लिए ठोग दिया है यह देखी यह देखी यहां मैं किसी ने इसको ठोग दिया है ठीक है तो गुरुजी को चोट नहीं आया है गुरुजी ठीक है और गुरुजी अभी नि हमारा जो मंदीर है मंगल धाम, मंगल धाम का दर्शन कर लेते दोस्तो गुरुजी का दर्शन भी हो गया, गुरुजी का आसिरवाद भी मिल गया, अभी हम क्या करते हैं, अभी हम चलते हैं कालिंग फुंग, मंगल धाम का दर्शन करने तो चलो यार तो उस तो बहुत ही ज़्यादा इंट्रेस्टिंग बात हुआ क्या हुआ पता है कि मैं वीडियो बना रहा था तो जो दीदी थी दीदी ने बोला कि यार तू वीडियो बना रहा तुझे वीडियो बनाने के लिए नहीं मिल रहा तो चलो यहार आगे का जरनी देख लेते हैं बहुत ज्यादा इंट्रेस्टिंग होने वाला है ठीक है ना क्योंकि देखो भाई कलंकूंग यहार बहुत खुबचुरत जगह है और वहां में भी हमनों कहा जा रहे हैं मंगल ताम तो चलो यहार तो जो पाइलेट है ना बहुत अच्छे इंसान ठीक है ना उन्होंने अच्छनक से गाड़ी रोग दिया क्योंकि मैं जो है ना मैं कबसे यह जो नदी इसका देख रहा था और इतना खुबसूरत लग रहा है नहीं रंग देखो नहीं इतना प्यारा सा रंग है मतलब कि दिल नीला सा एक रंग कुछ ज्यादे अच्छा लग रहा है तो आपको देखने को मिलने वाला ये ठीक है ना अगर आप आएंगे मंगलदाम कलंकुं की तरफ तो रस्ते में ये ठीक जाता है ठीक है दोस्तों तो चलिए मैं दिखाता हूं आपको फुरागा कि अच्छा आपको जब देखा रहा है तो जो तर्णिंग है उसको देख करके बहुत ज्यादा मज़ा आ रहा है और उसका नाम जाए नाव क्या नाम है यहां पर जले भी टर्णिंग ठीक है तो चलो यह गूम रहे हैं कफसे मैं आपको दिखानी पा रहा हूं लेकिन आपी अब यह गूमी रहे हैं कि अच्छा आपको जोगों अच्छा ना ना इत्स चोड़ा ना उसमें जगा कि समस्या वह अकसर रहती है तो यहां पर अगर आप देखेंगे तो आपका जो गाड़ी पार्किंग है ना रोड के साइड में नीची तक एकदम पूरा गाड़ी पार्किंग में आपको दिखा देता हूँ आप लोग देक कि कालिंग पुंग अगर कि अगर हम लोग देलो नहीं गए ना तो कहां गए तो टेलो जा रहे हैं ठीक है ना आपको देखना है और मैं आपको बता दू कि अभी फिल हाल कि अभी जाने के रस्ते पर किया है एक हनुमान मंदीर है ठीक है तो वहां पर हम लोग जाने वाले देखो सब लग और भी है और भी है सब लोग चेड़ी चड़ रहे हैं बहुत उपर जाना पड़े हैं ठक जाएंगे इसमेक्टर ऐसे होता है ठीक है ना देखो सब रेडियो तो के आ रहे है, ठीक है, चले, देखो, चड़ना है उपर कि आ रहे है, कालंगपोंग, सिक्किम, दारचिलिंग, और अगर आप अरुनाचल प्रदेश चले जाए, तावांग, बामडिला, यार यह सब बहुत ही खुबसूरत जगों में से एक है, ठीक है और यहां पर यह हनुमान मंदिर कुछ जादे मजा रहा है, आप देखो, पीछ पीछे देखे, बहुत ही खुबसूरत सापको नजारा यहां से देखने को मिलने वाला है, हनुमान मंदिर ठीक है, कालंपुंग, यहां से हम लोग कहा जाने वाले है, डेलो, बहुत ही खुबसूरत जगह है, कहते हैं वहां पर बहुत अच्छा लगता है, तो चलते हूँ अब यहां में हम लोग हनुमान जी के पाओं की नीचे है, ठीक है, तो आप यहां का खुबसूरती का मजा लेजे, मैं आपको दिखा देता हूँ, कितना खुबसूरत दिखाई देता है, यहां से पुरा एरिया, ठीक है, आप देख लिजे, और अच्छा लगता है, तो वी अब लिए लाइक कर देना, ठीक है, उसके बाद अभी डेलो, आप उतरते हैं यहां से नीचे और जाएंगे डेलो, जहां पर अम लोग जा सकते थे पहले ही, लेकिन हम लोग गए नहीं ठीक है क्यूव कि पहले हम लोग नेसे यहां जाते हैं फिर देलो जाएंगे वहां प झाल